ना फिसलो इस उम्मीद में कि कोई तुम्हें उठा लेगा, ना फिसलो इस उम्मीद में कि कोई तुम्हें उठा लेगा, सोचकर ना डूबो दरिया में कि कोई तुम्हें बचा लेगा, सोचकर ना डूबो दरिया में कि कोई तुम्हें बचा लेगा। ये दुनिया तो एक अड्डा है तमाशबीनों का मेरे यार, देखेगा कोई मुसीबत में तो यहाँ हर कोई मजा लेगा। नमस्कार साथियों, मैं rajkumar आप सभी का अपने परिवार PVR Study में बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। आज आपके सारे टॉपिक आपके स्क्रीन पर हैं, सब पहले से क्लियर हैं क्या क्या पढ़ना है। चूँकि आप पढ़ रहे हैं डीएलएड यानी btc first semester पर आधारित मैथमेटिक्स, और इसमें हम बहुत ही अच्छे तरीके से कम समय में ज़्यादा से ज़्यादा आपको पढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं। तो चलिए आज एक और नई कोशिश करते हैं। सभी आ गए हैं, फटाफट साथी कमेंट करके बता दें कि हाँ आप जुड़ चुके हैं। नहीं देखा है वो जा करके ज़रूर देख लें, ठीक है, क्योंकि इसके पीछे की क्लास अगर आप देखेंगे तभी आपका सारा बात क्लियर हो पाएगी। आइए, इसमें से कितने ऐसे खिलाड़ी हैं जो जानते हैं कि भाज्य संख्या क्या होती है? क्या ये भाज्य संख्या है या अभाज्य संख्या है? अगर ये भाज्य संख्या है तो आप लोग सी लिख के कमेंट करेंगे। सी मतलब कंपोजिट नंबर, इंग्लिश मुझे कम आती है लेकिन मैंने लिखा है इंग्लिश के वर्ड जो सही है। अगर ये अभाज्य है मतलब प्राइम नंबर है तो पी लिख के कमेंट करिए। आपके दिल में क्या बात आ रही है, क्या लग रहा है आपको, बताइए। आरती मौर्य नहीं देखे, बहुत अच्छी बात है, मत देखना। आइए, तो सबसे पहला टॉपिक हम स्टार्ट करेंगे, भाज्य संख्या। इसके पीछे 20 क्लास है, आपको डिस्क्रिप्शन में भी लिंक मिल सकती है, आप उसे देख लीजिएगा। अगर आप उस 20 क्लास को देखे रहेंगे तो आपका ये सब क्लियर हो जाएगा दौड़ता हुआ, ठीक है। फटाफट आइए, चलिए आगे बढ़ते हैं, ठीक है। Don't worry, बहुत अच्छे साथी हमारे, बहुत अच्छे, वेरी गुड, मेहनत कर रहे हैं आप लोग। राधा देवी, नरेश, डॉली, शिल्पा केसरवानी, दिव्या तिवारी, ठीक है। तो ये प्राइम नंबर है, जो पी लिख के कमेंट कर रहा है उसका सही है, हम्म? और जो पी के अलावा सी लिख रहा है वो सी से है, सी से क्या, आइए बात करते हैं, जाने दीजिए। देखिए साथियों, ये मुख्य रूप से कैसे पहचानते हैं हम आपको पूरा डिटेल एक्सप्लेन करके बताएंगे। आ, जैसे मैंने आपको फैक्टर पढ़ा दिया है, इसके फैक्टर 1 होंगे, 2 होंगे और 4 होंगे, है ना, यही तो होगा। किसी के दिल में कोई और बात आ रही तो बता दीजिए कि नहीं इतने तो नहीं होगा, और भी होगा, इतने होगा ना। अगर मैं बात करूं इसके फैक्टर के तो कितने हैं भैया, 1 होगा और 2 होगा। अगर मैं बात करूं इसका फैक्टर तो 1 होगा और 3 होगा। फैक्टर का मतलब गुणनखंड, गुणनखंड आप जानते हैं ना, अमित सिंह पढ़ लीजिए बच्चा, पढ़ लीजिए बाबू भैया राजा, पढ़ लीजिए, काम अच्छा करेंगे तो नाम होता है। हाँ आइए, ये सभी क्या इनके फैक्टर हैं। यहाँ पर आपको कुछ दिख रहा होगा, कुछ का अभी सब कुछ दिखेगा, जो चाहते हो वो भी दिखेगा, बस देखते तो रहो। इनके ये क्या है, फैक्टर हैं, गुणनखंड है। अब पिछली क्लास में मैंने गुणनखंड बता दिया, गुणनखंड क्या होते हैं। जल्दी जल्दी पढ़ाते हैं, टाइम वेस्ट बिल्कुल नहीं करना, कमेंट नहीं पढ़ेंगे, कसम खा लेते हैं सब लोग की, चलो कमेंट नहीं पढ़ेंगे अब, आओ चलो। हाँ तो क्या है भाई, इनके फैक्टर देखिए तीन है, इनके फैक्टर की संख्या कितना है, तीन है, इनके दो है, इनके भी दो ही है, इनके चार है। ये लॉकडाउन वाले हैं। कौन कौन समझ गया मेरी बात? अरे आप लोग बहुत बड़े खिलाड़ी हो, जान जाते हो। आओ चलो इधर। तो वो संख्या जिसके दो से अधिक फैक्टर ना हो, और वो फैक्टर दो कैसे हो, एक तो वो खुद ही हो, एक तो वो संख्या खुद ही हो, और एक वन हो, बस। ऐसी संख्याएं क्या होती हैं, ये भाज्य नहीं होती हैं। भाज्य नहीं होती मतलब अभाज्य होती हैं, ठीक है। ये क्या होती हैं, अभाज्य होती हैं। बाकी सभी संख्याएं क्या होती हैं, भाज्य होती हैं। बताइए समझ में आया? हम्म, आया समझ में? यानी वो संख्या जिसके एक के और खुद के अलावा कोई दूसरा फैक्टर ना हो, हाँ, एक के और खुद के अलावा कोई दूसरा फैक्टर ना हो, वो अभाज्य संख्या कहलाती है। मतलब एक ऐसा इंसान जो खुद है और उसकी मेहरारू है बस, और लड़का बच्चा नहीं। समझ रहे हो? <clears throat> अब कुछ लोग को तो कुछ और समझ में आ गया होगा, लेकिन जिसके दो चार चिल्लू मिल्लू भी हैं वो क्या है, वो भाज्य है, अभाज्य नहीं है। <clears throat> समझ गए? तो ये क्या है, ये भाज्य है, ये भी भाज्य है, बाकी वो दोनों अभाज्य हैं। सभी को समझ में आया? आया समझ में? यानी वो संख्या जिसके एक और खुद वो संख्या, जो संख्या रहे उसको दोनों को छोड़ दिया जाए तो कोई और फैक्टर ना हो, वो अभाज्य होती है, बाकी सभी संख्याएं भाज्य होती हैं। समझ में आ गया तो बोलिए यस यस यस। आया समझ में? चलिए आगे बढ़ते हैं, फिर इस कहानी को आगे बढ़ाते हैं। लेकिन इसके लिए आपको थोड़ा बहुत चीज़ें मालूम होनी चाहिए, पहाड़ा वहाड़ा आना चाहिए, काटना पीटना आना चाहिए। आइए बताइए, सबसे पहले सुपर फास्ट तरीके से आप लोग बताएंगे, बहुत ही स्पीड में। आ, ये मैंने नंबर लिखा है सत्रह, तैंतीस और तिरालीस। इनमें कौन सी संख्या अभाज्य है, एक बार कोशिश कर लीजिए। सोनी देवी, अनामिका कुमारी, आपको नहीं आया? आएगा, बुद्धि लगाइए, दिमाग दौड़ाइए, पानी डाल दीजिए ठंडा ठंडा खोपड़ी पे, आने लगेगा।
हर्षिता शर्मा वेरी गुड, बहुत अच्छे। डॉली, सतीश, सोनी, मनीष, नेहा, ठीक है, आइए वेरी गुड, बहुत अच्छे। भैया हो, चचा हो का ये ये बात जाएगा? हम्म, सब लोग इसको तो बता रहे हो, इनको क्या छोड़ दिए? दिव्या तिवारी जी ने बताया उसको, बहुत अच्छे, वेरी गुड। क्यूट फिजा खान का सही है, क्योंकि इन्होंने दोनों नंबर को देखा, भाई सबका लेके चलना है ना। तो ये दोनों क्या है? अभाज्य है ना, ये दोनों अभाज्य हैं, ठीक है, समझ में आया ना? तिवारी जी टेट के लिए मैथ पढ़ना है तो आप PVR study app download कर लीजिए प्ले स्टोर से, उसमें जा करके आप ज्वाइन कर लीजिए बेसिक बिल्कुल जीरो लेवल से, ठीक है। तो आप ये टॉपिक खत्म करें, हटाएं, समझ गए, खत्म करें ना। अच्छा, जो लोग समझ गए हैं वो थोड़ा सा दिमाग का प्रयोग कर लें, जैसे कहते हैं ना, करत करत अभ्यास से जन्मत होत सुजान, और रसरी आवत जात से सिल पर परत निशान। ये बताइए नब्बे और सौ, नब्बे और सौ के बीच कौन कौन सी संख्याएं हैं जो अभाज्य हैं? नब्बे और सौ के बीच में कौन कौन सी संख्याएं हैं जो अभाज्य हैं? फटाफट बताइए, जल्दी बताइए। चलिए, आप लोग भाज्य और अभाज्य समझ गए हो। देखिए एक चीज समझ लेना, यहाँ अभाज्य और सम संख्या में कोई संबंध नहीं है। सम विषम अलग चीज है, भाज्य अभाज्य अलग है। सबसे पहला जवाब आया है इसमें, आ, उनका नाम है सतीश। सतीश ने पूरा आंसर नहीं दिया है, पूरा आंसर अश्वनी कुमार जी ने दिया है। आ, इन्होंने गलत भी बताया है। अश्वनी जी 91 जो है वो अभाज्य नहीं है, 91 प्राइम नंबर नहीं है, क्योंकि 91 के बहुत सारे लड़के बच्चे हैं छुपे हुए हैं वो, जो कि आप लोगों के नज़र में नहीं आ रहे हैं। कुछ लोग 91 को बताया जा रहे हैं, देखो इनकी बुद्धि गई है घास चरने। हाँ, 91 जो है वो क्या है, वो अभाज्य नहीं है, क्योंकि 91 थ्री से डिवाइड होती है, नहीं सेवन से होती है, सेवन से होती है, थर्टीन से होती है, हम्म तेरह सत्ते इक्यानबे होता है ना, ठीक है, ठीक है। आइए बात करते हैं, आगे बढ़ते हैं। बहुत अच्छे आप लोग कोशिश बढ़िया कर रहे हो भाई, हाथ बिक गया, ये मिटाना भी तो पड़ता है इसे। चलो ठीक है, आइए देखिए जो बात कर रहे थे वो देखिए। हाँ, मैंने पूछा कि सौ और नब्बे और हंड्रेड के बीच, देखो मैंने बीच वर्ड यूज किया, इसके जो बीच में आते हैं, आइए मैं सब क्लियर कर देता हूँ। देखो भाई, नब्बे, इक्यानवे, बानवे, तिरानवे, चौरानवे, पंचानवे, छियानवे, सत्तानवे, अट्ठानवे और निन्यानवे। हाँ, इसमें ये संख्या तो हमें छोड़ ही देना है, ये भी छोड़ देना है, क्यों नहीं, मैंने इनके दोनों के बीच में कहा था कितनी अभाज्य हैं।
आइए, ये डिवाइड है सेवन से, हाँ थर्टीन से, नाइन्टी वन से, बोलो हाँ हाँ, नाइन्टी वन सात से कट जाएगा, तेरह से कट जाएगा और इक्यानबे से भी कट जाएगा नाइन्टी वन। भैया ये तो विश्वविख्यात है, सबसे कट जाएगा, बहुत सारी संख्याओं से कटेगा, दो से भी कट जाएगा, हम्म और किससे कटेगा, कई संख्याओं से कट जाएगा ना। ये मुख्यतः जो संख्याएं हैं मुझे लग रहा है जो किसी से नहीं कटेंगी, एकदम सीता सती गौरा पार्वती हैं, वो कौन सी हैं आइए दिखाते हैं। ये है, आ, ये भी तो है ना नाइन्टी सेवन, हम्म और कौन है, नाइन्टी थ्री भी है, नहीं नहीं मुझे लगता है कि नाइन्टी थ्री है बट ये है नहीं। देखने में कुछ लोग सीधा साधा लगते हैं, सन्यासी लगते हैं, भगवा कपड़े पहन लेते हैं, लेकिन शाम को लगाते हैं, समझ रहे हो, सही बात बोल रहा हूँ ना, बुरा ना लगे किसी को। तो ये देखने में लग रहा है लेकिन ये है नहीं, ये है नहीं, क्योंकि ये तीन से तो सीधा सीधा कट जाएगा। और फिर कौन है, ये भी नहीं है, ये भी नहीं है, ये भी नहीं है, ये किससे कटेगा? कुछ लोग अभी इसमें बहुत सारी संख्याएं निकाल दे रहे थे, ये भी कट जाएगा तीन से, ये भी कट जाएगा बहुत सारी संख्याओं से, और ये ये भी कट जाएगा। तो मुझे तो लग रहा है इसमें केवल एक के दो संख्या मिल रही है, एक है दो संख्या मिल रही है। अभी ये लोग पाँच पाँच संख्या बता रहे थे कि अभाज्य है इसके बीच में, नाइन्टी वन भी बता रहे थे, नाइन्टी थ्री भी बता रहे थे, हाँ नाइन्टी नाइन भी बता रहे थे। कमाल है। आइए देखिए इधर, ठीक है, तो ये पाँच से कट जाएगा क्या? हाँ ये भी कट जाएगा, पाँच एक कम पाँच, पाँच नौ पैंतालीस, उन्नीस पंचे पंचानबे, वह बड़ी मुसीबत है। तो तो एक ही संख्या बच रही। जो लोग बता रहे हैं कि ये नाइन्टी फाइव है ना बच्चा, हे भैया ये फाइव से डिवाइड है, हाँ पाँच एक कम पाँच, पाँच नौ पैंतालीस, उन्नीस पंचे पंचानबे होता है। जिनको पहाड़ा वहाड़ा नहीं आता है वो कंफ्यूजन में होंगे। हम्म तो कितनी मिली? सिर्फ और सिर्फ एक मिली, पता नहीं भगवान ये मिलेगी क्यों ना मिलेगी। कोशिश करो, ये भी किसी से कटेगी क्या? इसके भी होगा कोई ना कोई, देखिए ट्राई करिए। तिवारी जी मैं कितनी बार बोलूँ, आप क्या चाहते हैं कि मैं आप ही का कमेंट पढ़ूँ? हाँ नीचे नंबर चल रहे हैं, उन पे आप इंक्वायरी करिए, हमारे साथी लोग आप ही के लिए इंतजार कर रहे हैं, आप उन पे फ़ोन करिए, दिन में बताएंगे आपको। ये किसी से कटेगा क्या?
यानी यही एक है वास्तव में जिसकी हम लोग को तलाश थी, हाँ, जिसका मुझे था इंतजार और इसी के लिए दिल था बेकरार, ये मिल गई। यानी इतनी संख्याओं में से जो मैंने इसमें पूछा था उसका सिर्फ एक ही आंसर था 97। ये लोग क्या बता रहे थे? ये लोग बता रहे थे 91, 93, 95, 97, मतलब सबको बता रहे थे। हम्म, चलो लिख लो फटाफट। तो इस तरह से अगर आपसे कोई पूछे, कहीं पूछे कि 100 और सॉरी 90 और 100 के बीच में कौन सी संख्या है, कितनी संख्या है जो अभाज्य है, तो वो सिर्फ और सिर्फ 97 है। कौन है? 97। एक चीज और समझ लीजिए, कंपटीशन में भी याद रखना काम आएगा। कभी-कभी कंपटीशन की परीक्षाओं में पूछ लिया जाता है कि 100, 90 और 100 के बीच कितनी अभाज्य संख्याएं हैं, सिर्फ इतने पूछता कितनी है, बस ऑप्शन दे देगा 1, 5, 3, 7, तो ये चाचा चाची लोग लगा देंगे 8 ही है। हाँ, समझ रहे हो ना? तो ऐसे पूछ लिया जाता है, इसलिए ये जरूरी है, आपको आना चाहिए। इतना लंबा खींचने के लिए बहुत बहुत सॉरी। अब इसको हम रखते हैं किनारे। देखिए हमारी क्लास में आपको कुछ टॉपिक बहुत लंबे लग सकते हैं, मतलब अजीब टाइप के, लेकिन हमारी कोशिश है ना कि इसकी जड़ तक जाया जाए, कि इसकी उत्पत्ति कहाँ से हुई है, पूरा डिटेल में, जिससे कि कमजोर से कमजोर जो है ना बचवा और बचिया उसको भी आने लगे। हम्म, चलिए, तो आप सभी भाज्य अभाज्य समझ गए हैं। आप लोग मुझे ये बताइए, सभी जितने भी साथी जुड़े हैं, दो दो अभाज्य संख्या बताइए, दो दो अभाज्य संख्या बताइए, जल्दी करिए, हम आगे टॉपिक बढ़ाते हैं। चलिए, अभाज्य अभाज्य हो गया, इससे ज़्यादा कुछ नहीं बताना है। अगला है भाग विधि से महत्तम समापवर्तक। भाग विधि से महत्तम समापवर्तक। हम्म, उसके पहले थोड़ा और ले लो, दो चार ठीक मिल गया है जब ये रखे हैं। आइए ये बताइए, आपसे पूछा गया है, ये btc की परीक्षा में पूछा गया सवाल है, क्वेश्चन है 1 से 20 तक कितनी अभाज्य संख्याएं हैं, फटाफट बताइए। btc की परीक्षा में पूछा गया प्रश्न है, 1 से 20 तक कितनी अभाज्य संख्याएं हैं, बताइए, जवाब दीजिए। हाँ, इस सवाल का जवाब बहुत से साथियों ने बताया है, बहुत अच्छे, वेरी गुड। अजीत चौधरी, ठीक है, रेशमी सिंह, वेरी गुड। और कोई एनीवन? अरे कोशिश तो कर लीजिए, थोड़ा कोशिश कर लीजिए रच्ची भर। आइए, 1 से लेकर 20 तक कितनी अभाज्य संख्याएं हैं, अभाज्य संख्या क्या होती हैं, कैसे होती हैं, कितनी सुंदर होती हैं, बता दिया हूं पहले ही, तो बताना तो है नहीं।
आ, और क्या है, एक और बता दो भाई कि एक से बीस तक की सभी भाज्य संख्याएं बताइए। ये भी पूछा गया प्रश्न है। इसका जो सबसे पहला जवाब आया है वो किनका है, मैं उनका नाम जरूर बोलूंगा। इनका नाम है पांडे जी। भाई पांडे जी बहुत अच्छा, वेरी गुड। और पांडे जी के पहले फिजा खान का आंसर आया है, ठीक है, बहुत अच्छे, आप लोग कम से कम कोशिश तो कर रहे हैं। और कोई एनीवन? हम्म, कोई है? आइए देखिए मैं बताता हूँ। इनके बीच में जो अभाज्य संख्याएं हैं एक से बीस तक, मतलब एक से शुरू करना है। एक चीज पहले ये समझ लीजिए कि संख्या जो वन है ना भैया और ये जीरो, ये दोनों ना भाज्य है ना अभाज्य है, ये बिरादरी से बाहर है, समझ रहे हो ना, इनकी कोई जाति धर्म नहीं है, ये ना भाज्य है ना अभाज्य है, याद रखना, ठीक है। बहुत जगह कहीं कहीं पूछ लिया जाता है, बड़ा खतरनाक सवाल है कि वन भाज्य है कि अभाज्य है। चूंकि ये ना भाज्य के नियम का पालन करती है ना अभाज्य के नियम का पालन करती है, इसलिए ये दोनों ना भाज्य है ना अभाज्य है, ठीक है। तो इनकी कहानी शुरू होती है संख्या दो से। संख्या दो से शुरू होती है। कुछ लोग अभाज्य संख्या में वन को काउंट कर लेते हैं जो कि गलत है, वन अभाज्य नहीं है, ठीक है। तो ये दो से शुरू होता है, दो, तीन, पाँच, सात। अब नौ मत लिखना क्योंकि नौ विषम संख्या तो है लेकिन अभाज्य नहीं है, ठीक है। हाँ, ग्यारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह भी नहीं है, उन्नीस। यानी अगर हम बात करें total number of prime number तो एट है। टोटल कितने हैं? आठ। समझ में आया ना? नेहा मिश्रा जी, नेहा जी बहुत अच्छा, वेरी गुड, बहुत अच्छे, वेरी गुड। देखिए ये भाज्य संख्या में सम विषम दोनों आती है, तो ये भी वन से नहीं शुरू होगी भाई साहब। ए चाचा लोग इनका देखा पहले, ये लोग भाज्य संख्या में दो को भी काउंट कर रहे हैं, मतलब ये बेचारी सीधी सादी लग रही, इसको कुछ लोग भाज्य में भी घसीट रहे हैं, कुछ लोग अभाज्य में भी घसीट रहे हैं। ये संख्या ऐसी है ना जैसे आ, रावण की नगरी में विभीषण जी थे, राक्षस नगरी में रहते थे लेकिन भगवान रामचंद्र जी की पूजा करते थे। तो वैसे ये क्या है, ये सम संख्या है लेकिन ये अभाज्य है। हाँ, सम संख्या है लेकिन अभाज्य है। जैसे देखिए अर्पणा यादव अखिलेश यादव जी के घर की हैं लेकिन चुनाव बीजेपी से लड़ने गई, समझ रहे हो ना, ऐसे कुछ।
तो ये इसमें समझ गए ना, तो भाज्य संख्या की शुरुआत चार से होती है, तो दो क्या है, दो अभाज्य संख्या। जो लोग इसको भाज्य में लगाए हैं ना, जैसे सोनी गुप्ता का हो गया, नेहा मिश्रा का हो गया, आ, और फिजा खान का हो गया, ये लोगों ने दो को दोनों में घसीटा है, ठीक है। तो ये भाज्य में चार हो जाएगा, छः हो जाएगा, आठ हो जाएगा, नौ हो जाएगा, दस हो जाएगा, बारह हो जाएगा, चौदह, पंद्रह भी हो जाएगा, सोलह, अठारह और बीस। समझ में आया ना? यानी इनकी संख्या टोटल कितनी है, ये चार हो गए, ये चार आठ, हाँ आठ तीन ग्यारह, कितना हो गए ग्यारह, कितना हो गए ग्यारह। तो ग्यारह ये आठ ये हो गया टोटल उन्नीस, और एक से लेकर बीस तक बताना था, तो एक ही कहाँ गई? जरा सोचिए किसकी बुद्धि लग रही है, बताइए। हम्म, किसकी बुद्धि लग रही? ये ग्यारह है, ये आठ है, और टोटल एक से बीस तक निकालना था, तो भैया कौन सी संख्या है जो इसमें से गायब हो गई, कोई बताएगा? नेहा, नेहा जी इलेवन नहीं है, इलेवन तो यार इसमें शामिल है ना, इलेवन तो है ना इसमें, इलेवन नहीं है, गलत है। फिजा खान, नेहा गुप्ता, प्रीति यादव, बहुत अच्छे। वन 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 बिरादरी से बाहर है, ये बहुत बड़ा पाप करा है, इसको इसमें से निकाल दिया गया है। वन यानी ग्यारह आठ उन्नीस हो रहा है, और वन एक ऐसी संख्या है जो ना कि भाज्य है ना अभाज्य है, कुछ नहीं है, हम्म, न मेल है ना फीमेल है, ये दूसरे में का है, बीच वाला, समझ रहे हो ना? चलो तो ये हो गया, आप लोग समझ गए। इसमें से कुछ और भी क्वेश्चन अगर आपसे पूछें तो आप लोग पहले ही फेल हो जाते हैं। हम्म, अभी एक पूछा था, सब फेल हो गए थे। तो एक बार फिर से आप लोग देखिए कौन कौन पास हो रहा है। चलिए बताइए, बताइए ट्वेंटी वन से थर्टी तक कितनी संख्याएं अभाज्य हैं? फटाफट बताइए ईमानदारी से, देखते हैं कितनी बुद्धि आती है आपके पास। चलिए, अरे भाई कलसवा लाइक नहीं कर रहे हो आप लोग, हाँ पानी वानी पी ले, लंच कर दें का, जब तक लाइक ना करोगे अब हम कुछ ना बोलेंगे, एक अक्षर ना बोलेंगे, एक शब्द ना बोलेंगे। आधा से ज़्यादा कोई नहीं लाइक करा है। हम्म, मतलब कि मैं अगर ना बोलूं, एक मिनट देखने दो, तो ये लोग अभी तक केवल फोर्टी फोर लाइक करें बस। फटाफट हर कोई पहले लाइक करिए, उत्तर बाद में बताइए।
जल्दी करिए फटाफट, जल्दी से फटाफट। हाँ तो क्या बताऊं, तो इसके आगे मैं कुछ बता ही नहीं पा रहा हूँ। जल्दी से भाई, देखिए आपकी भी कुछ जिम्मेदारियां हैं, इसे ज़बरदस्ती मत समझिए। अगर मैं आपके लिए क्लास चला रहा हूँ सब कुछ छोड़ करके, हमारी कोशिश है कि यूट्यूब पे आपको बिल्कुल फ्री पढ़ा दें, हाँ सारा सिस्टम लगाएं आपके लिए, तो आपकी भी थोड़ी सी जिम्मेदारी बनती है कि आप उसका निर्वहन करें, नहीं तो बहुत बड़ा पाप होता है। हम्म, समझ रहे हैं ना? तो इस बात को समझें। आइए हम अपने क्वेश्चन पे चलते हैं, टॉपिक पे। हमारा धर्म था बताना, आप करेंगे या ना करेंगे वो आपके मान सम्मान पे डिपेंड करता है ना। कहते हैं गुरु से कपट मित्र से चोरी, बाकी आगे की लाइन तुम सभी जानते हो। हाँ तो इसमें मैंने पूछा था कि 21 से 30 तक कितनी संख्याएं हैं जो अभाज्य हैं, जिसमें से बहुत से लोगों ने अपनी अपनी राय दिया है। प्रीति यादव बोल रही कि आरती मेरा वाला छाप ली है, दिव्या गुप्ता बोल रही कि नहीं नहीं मेरा वाला छापी है। मतलब लग रहा है इन लोग के पास जब बुद्धि भगवान दे रहे थे तो ये लंच करने चली गई थी। हाँ क्या है, कोई दूसरा क्या छापेगा तुम्हारा? ट्वेंटी वन से स्टार्ट करना है और थर्टी पे ख़त्म करना है, निकालना था केवल अभाज्य संख्या, तो ट्वेंटी वन तो अभाज्य है नहीं। हम्म ये देखो, आ, सहाना परवीन, सहाना परवीन गलत है। ट्वेंटी वन ये थ्री से डिवाइड है, सेवन से भी डिवाइड है, ट्वेंटी वन से भी डिवाइड है, ये अभाज्य नहीं है। ट्वेंटी थ्री है, फिर ट्वेंटी फोर भी नहीं है, ट्वेंटी फाइव भी नहीं है, ट्वेंटी सिक्स भी नहीं है, ट्वेंटी सेवन भी नहीं है, ट्वेंटी एट भी नहीं है, ट्वेंटी नाइन है। बस केवल दो संख्या है जो अभाज्य है। क्यों? सही कहा ना सपना राठौर, सिर्फ दो ही संख्या है जो अभाज्य है। इसमें कुछ ऐसे खिलाड़ी हैं खतरनाक, इनके नाम मैं बोल दूं, जैसे तो सहाना परवीन की बड़ी बेइज्जती हो जा रही, नहीं बोलेंगे, इन्होंने सारे नंबर बता दिए थे। नेहा वर्मा ने भी सत्ताईस को भी बताया था। नेहा जी सत्ताईस तीन से भी कटती है, तीन नवा सत्ताईस, पहाड़ा वहाड़ा याद कर लीजिए। नौ से भी कटेगी सत्ताईस, सत्ताईस खुद सत्ताईस से कटती है। हाँ और कौन बताया था जिन्होंने गलत किया था? फिजा खान, इन्होंने केवल छब्बीस बताया था। सरिता देवी आपका भी गलत था, और नेहा मिश्रा ने सही बताया था बहुत पहले, पिछले जन्म में इन्होंने बता दिया था। अक्सर लोगों ने सत्ताईस को भाज्य में गिना है, सत्ताईस अभाज्य, ओ सॉरी अभाज्य में गिना था, ये भाज्य है। ठीक है, आगे एक सवाल और भी पूछें कि रहने दें? आप चलिए हटाइए, बहुत हो गया।
बहुत हो गया, बहुत टाइम भी हो रहा लग रहा मुझे। हम्म तो आगे क्या करना भैया इसमें? भाग विधि से एच सी एफ बताना है। भाग विधि से H C F six nine nine और थ्री टू फोर। आइए टॉपिक दिखाइए फिर से एक बार। टॉपिक स्क्रीन पे दिख रहा नीचे, ए बी हमने पढ़ लिया। अब सी नंबर पे आ जाइए, सी नंबर पे आ जाइए। भाग विधि से एच सी एफ, इसको नहीं बताया था ना अभी तक, आ, थोड़ा इसमें स्याही भरना पड़ेगा का अभी पहले ही बता दिए हैं। अच्छा ठीक है, शिल्पा केसरवानी आगे पढ़ाएं, ठीक है। अब मुझे बताइए, जो लोग काफ़ी छटपटा रहे हैं, सिक्स नाइन नाइन और थ्री टू फोर, इसका एच सी एफ बता दीजिए तो फटाफट बताइए, जल्दी करिए। थोड़ा देर हम रुक रुक के बोलेंगे क्योंकि कुछ लोग बहुत भयानक गाली देते हैं बाद में, कहते हैं इतना तेज तेज बोलोगे तो हम कोई रिकॉर्डर लगाएं का खोपड़िया में जो रिकॉर्ड हो जाएगा। और हमारी एक आदत है, बोलने में बहुत तेज, खाने में बहुत तेज और चलने में बहुत तेज। लोग हमसे हो जाते परेशान, समझ रहे हो ना। हम्म चार्जर इसमें लगा ही नहीं। खाने में तेज का मतलब ये नहीं कि हम हमेशा गपर गपर खाते रहते हैं, मतलब दो मिनट में, समझ रहे हो ना। इसी में तो हम टाइम बचाते हैं इतने जगह, बाकी हर जगह टाइम नहीं बचाते हैं। सपना रिपीट हो रहा है। अच्छा एच सी एफ बताया हूँ भाग विधि से, नहीं बताया, आज बड़े बड़े क्वेश्चन करवाएंगे। बताया भी होगा तो इसमें बड़े बड़े क्वेश्चन होंगे। ये क्या बता रहे हैं भाई? हम्म एक आंसर आएगा इसका, जो भी आएगा वन, एक आंसर होगा। ये सब ये चार आठ बारह चौदह पता नहीं क्या क्या बताया जा रहा है। चलो ठीक है, एच सी एफ बताया गया है क्या? कितने लोग कह रहे हैं बताया गया है, रहने दें। हम्म क्या चाहते हो आप लोग, बताएं कि ना बताएं? एक मैं बताऊंगा। देखिए, जब हमें भाग विधि से एच सी एफ निकालना होता है तब हम बड़ी संख्या को छोटी संख्या से भाग करते हैं, ठीक है। आइए, जैसे बस ज़्यादा नहीं बताएंगे, टेंशन मत लीजिए, थोड़ा सब्र बना के रखिए। सिक्स नाइन्टी नाइन है, ये थ्री टू फोर है। अगर बताया भी था तो ये अलग है सवाल, बिल्कुल थोड़ा सब्र बना के रखिए, अलग है, ठीक है, ठीक है, अलग है। देखिए इसका भाग इसमें कितनी बार जाएगा, गिनती बड़ी बड़ी है, पेपर में वैसे छोटा छोटा नहीं आता, मैं जो बताया भी था बहुत छोटा छोटा बताया था। देखो भैया, तीन का भाग छः में कितनी बार जाएगा, पहले हम ट्राई करेंगे। तो तीन का भाग छः में दो बार जाएगा, तो हम दो बार ट्राई करेंगे, तो दो बार ट्राई करेंगे तो तीन दूना छः सौ और ये फोर्टी एट यानी छः सौ अड़तालीस हो जाएगा, ये पक्का है। इनको घटाइए, कितने आएंगे? सब्ट्रैक्ट करेंगे वन, नौ में से चार गया पाँच, फिफ्टी वन आया ना। देखिए मैं क्या बताना चाहता हूँ, जो लोग सोच रहे हैं बताया था कोई दिक्कत नहीं, ये कुछ नया है, देख लीजिए, हजम हो जाएगा। ठंडी का महीना है, गर्मी में होता तो अपच हो जाती है। आइए, तो ये जो फिफ्टी वन आया ना, अब ये अगली बार के लिए भाजक बन जाएगा। मैंने बताया था, याद आ गया, मैंने बताया ना कि हम लोग जो हैं आने वाली पीढ़ी के लिए मम्मी पापा बन जाएंगे, हम लोग के जो बच्चे होंगे वो बच्चे हो जाएंगे। अभी के लिए हम लोग के मम्मी पापा तो हम लोग उनके बच्चे हैं, और जो हम लोग के बच्चे होंगे ना वो भी अपने ज़माने के मम्मी पापा हो जाएंगे। मतलब जनरेशन बदलती जाती है ना। ऐसे इसको बताया था, मुझे याद आया, बताया था ना। तो ये फिफ्टी वन भाजक हो जाएगा, अब ये भाज्य हो जाएगा। क्या हो जाएगा? भाज्य। ठीक है, अब ये लगभग पाँच या छः बार जाएगा, छः कम छः, छः पंचे तीस। चूँकि मैं बताया था इसलिए ज़्यादा नहीं जलवा रहा हूँ। हम्म, तो ये घटाएंगे तो कितना आएगा भैया? आपको पता है अठारह आएगा, चौदह में से छः गया आठ, एक। अब ये भाजक बन जाएगा और ये भाज्य बन जाएगा। क्यों, सही है ना? अब दो बार जाएगा, ग्यारह में से छः गया पाँच, ये पंद्रह। अब ये भाजक बन जाएगा, ये गिनती यहाँ आ जाएगी, पंद्रह कम पंद्रह। समझ में आ रहा ना सभी को? हाँ, एच सी एफ कितना आएगा? तीन आएगा। तो यहाँ पंद्रह उतार देंगे, तीन पचे पंद्रह। देखिए ध्यान दीजिए, जिस संख्या से लास्ट टाइम डिवाइड हुआ है, जिस संख्या से लास्ट टाइम डिवाइड होकर के जीरो आया है, वही एच सी एफ होती है, याद रखना है। हाँ? तीन है, क्या है? तीन। जैसे आपने देखा होगा S S C C G L वगैरह का परीक्षा देते हैं तो कई स्टेप की परीक्षाएं होती हैं, year first year, second year, third, fourth, जो भी। तो लास्ट में जो सब में क्वालिफाई होता है उसी को नौकरियां मिलती है। हम्म, समझ रहे हो ना? जैसे अगर आप बीएससी या बीए कर रहे हो तो फर्स्ट ईयर में पास हो गए, सेकंड ईयर में पास हो गए, लेकिन थर्ड ईयर में लटक गए ना तो डिग्री नहीं मिलती। तो वैसे ही है। हो गया, सभी समझ गए। तो ये टॉपिक भी खत्म हो गया। अब एक नया टॉपिक पढ़ेंगे हम लोग, क्योंकि हमें जल्दी जल्दी ख़त्म भी करना है। नया टॉपिक का ख़त्म करना है। हाँ, पहले तो एक ही चीज़ बताओ, पूछे कि ना पूछे? दो अंकों की बड़ी से बड़ी अभाज्य संख्या बताइए। दो अंकों की बड़ी से बड़ी अभाज्य संख्या बताइए, परीक्षा में पूछा गया है। अनामिका कुमारी, ठीक है अनामिका, बहुत अच्छे। मैंने प्रश्न पूछा है, अब कान में तेल डाल के मत बैठ जाइए, बोलिए।
दो अंकों की बड़ी से बड़ी संख्या जो कि अभाज्य हो। अमित सिंह कहीं करवा दो यार, वही एक काम करवा दो तब भी ठीक है। हाँ कह रहे हैं कि आपकी शादी हो गई है कि नहीं? शादी हो जाती तो रात में यहाँ रहते। कुछ तो दिमाग लगाओ थोड़ा सा यार, अब बड़े हो गए हो। आइए चलिए आगे बढ़ते हैं। फिलहाल वो सब मजाक में था, सॉरी, बुरा नहीं मानना। चलो अभाज्य संख्या, भाज्य संख्या हो गया, भाग विधि से एचसीएफ हो गया, अभी विभाज्यता नियम भी है। अरे ये 99 जो बता रहा है वो गलत है। 99 बड़ी से बड़ी संख्या है लेकिन अभाज्य नहीं है, बड़ी से बड़ी अभाज्य संख्या बताना था तो 97 है। 97 सही है, 99 गलत है। आगे बढ़े, ठीक है। हम्म बाकी इन्हीं पर आधारित क्वेश्चन है, ज़्यादा आप लोग बोर महसूस कर रहे हैं, थोड़ा बोरिंग सा लग रहा है। अब हम लोग कुछ अलग करते हैं, कुछ अलग क्या करते हैं बताएं। हम्म चलिए, भिन्न को प्रतिशत में बदलना। अब एक नया चैप्टर आपका शुरू हो रहा है, चैप्टर नंबर सेवन है, हाँ चैप्टर नंबर सात, अध्याय सात शुरू हो रहा है, जिसकी शुरुआत हम कल करेंगे ढंग से। आज थोड़ा सा आपको दौड़ाएंगे बस, ठीक है। इसका नाम है प्रतिशत, हिंदी में प्रतिशत, इंग्लिश में परसेंटेज बोलते हैं। प्रतिशत को हम लिख सकते हैं प्रतिधन शत। बताइए सही लिख रहा हूँ ना? तो ये क्या है भैया, प्रतिशत है। ओके डन क्लियर। मैं थोड़ा काला टाइप का दिख रहा हूँ भैया, ऐसा क्यों? हम्म एक मिनट रुकिए तो मैं थोड़ा अपने आप को अच्छा बनाता हूँ। ये लीजिए, मॉडर्न ज़माने में थोड़ा अच्छा दिखना ज़रूरी है। थोड़ा बदला कि नहीं? हाँ आइए देखिए, तो प्रतिशत ना, हम्म पहले हम थोड़ा एकदम बहुत ही बेसिक में चलेंगे, कल इसको हम फटाफट पढ़ाएंगे, कल प्रतिशत ख़त्म कर देंगे। आइए देखिए, जैसे मैंने लिखा हंड्रेड, हंड्रेड का पाँच परसेंट, जानते हो क्या होगा? हंड्रेड का पाँच परसेंट कितना होगा? यहाँ पे लिखा है ना प्रतिशत, मतलब सौ में कितना, बस वही का मतलब है परसेंटेज। जितने का भी परसेंटेज निकालना है उसको सौ सौ के टुकड़े में बांटते हैं और जितना बोलता है उतना ही उसका उत्तर होता है। जैसे सौ का पाँच परसेंट का मतलब पाँच, इसमें कोई नियम नहीं लगाना मैथ का, इसको बुढ़ऊ दादा भी बता लेंगे। और एक अच्छी बात है ना, हमारी क्लास सेवेंटी और एट्टी साल के दादा और दादी जी भी देखते हैं, जिनके आशीर्वाद से हम चल रहे हैं। वो अपने पोतवा को पढ़ाते हैं देख के, कहते हैं एक दिन एक दादाजी फ़ोन किए थे कुंडा प्रतापगढ़ से, आ, पता नहीं आनंद सिंह ऐसा कुछ नाम बता रहे थे, कह रहे थे हमारे ज़माने में तो इतना था नहीं गुरुजी। हम कह रहे आप मुझे गुरुजी मत बोलिए, हम तो आपके नाती पोता समान है। कह रहे थे कि ये बचवा है हमारा छोटा सा पोता, नाम मतलब पोतवा पता नहीं कौन सा नाम बता रहे थे, पोता था उनका, नाती पोता कुछ भी था, उसको पढ़ाते थे, वो भी देखते हैं। तो ऐसा अगर कोई देख रहा है तो उनका हमारा प्रणाम। आइए, हंड्रेड का पाँच परसेंट पाँच, हंड्रेड का पंद्रह परसेंट पंद्रह, थोड़ा टेढ़ा मेढ़ा लिख रहे हैं वो अलग बात है, लेकिन आप समझना। हंड्रेड का दस परसेंट मतलब दस, यानी कहने का ये मतलब है कि सौ का चाहे जितना परसेंट निकालेंगे उसका आंसर उतना आएगा, याद रखना। राहुल जी नीचे नंबर चल रहा है ना, नंबर चल रहा है, आपको दिखता है कि कम दिखता है? दिखता है ना, तो निवेदन है उस पर आप बुझा लीजिए सब अपना जो भी करना है, बाकी तो मैं शुरू से पढ़ा ही रहा हूँ, ठीक है, उस पर करिए। ये समझ में आया? तो भैया हो, अगर आपको पता है कि सौ का पाँच परसेंट पाँच होता है, तो आप मुझे बता सकते हो कि दो सौ का पाँच परसेंट कितना होगा? फिर बताइए, दो सौ का पाँच परसेंट कितना होगा? कोशिश करिए। आइए मैं बताता हूँ। दो सौ को हम लिख सकते हैं सौ धन सौ। ये अभी तो मैं आपको मैथमेटिक्स के रूल में नहीं पटका हूँ, अभी तो मैं सिर्फ और सिर्फ आपको दिखा रहा हूँ कि मैथ कितना प्यारा लैंग्वेज है, मतलब सब्जेक्ट है, ये बहुत ही व्यवहारिक सब्जेक्ट है। हम्म अगर सब्जी खरीदने गए हैं तो वहाँ भी धनिया, नून, तेल, हल्दी, मिर्चा का हिसाब करना पड़ता है, मैथ का काम वहाँ भी लगता है। जब से इंसान का जन्म होता है, जब तक उसकी अंतिम सांस चलती है तब तक मैथ का प्रयोग होता है। जैसे ज़मीन पे गिरता है ना, वैसे उसकी जन्म तिथि नोट होती है, भैया फलाने तारीख को फलाने बजे पैदा हुए। हाँ, मैथ का काम लगा ना। जिस दिन आदमी का डेथ होती है, मृत्यु होती है, वो भी आजकल सर्टिफिकेट बनता है, कितना बजे कर, कितना मिनट, कितना सेकंड पर अंतिम सांस लिए, समझ रहे हो? तो मैथ ऐसा सब्जेक्ट है, ये सिर्फ नौकरी के लिए नहीं पढ़ा जाता है, इनमें नौकरी, छोकरी, ज़िंदगी की कहानी सब कुछ शामिल होती है। इसलिए इसे मज़े में लेकर के पढ़ें, सिर्फ नौकरी के पर्पज से नहीं। आइए, तो हंड्रेड प्लस हंड्रेड कर सकते हैं। हमें निकालना था इसका कितना, पाँच परसेंट। तो भैया सौ का पाँच परसेंट सबको बताया हूँ, ऊपर पाँच होता है, इसका भी पाँच होगा, दोनों जोड़ दीजिए दस हो जाएगा।
इसमें कोई नियम नहीं लग रहा है। आप सोच रहे होंगे ये कौन सी मैथ है, इसमें कोई नियम नहीं लग रहा है। मैंने बताया ना कि 100 का पाँच परसेंट पाँच होगा तो 200 का पाँच परसेंट सौ धन सौ यानी पाँच पाँच दस। अच्छा ठीक है, ठीक है। ये बताओ भाई 500 का पंद्रह परसेंट कितना होगा बिना किसी नियम के? अभी मैं नियम भी बताऊंगा, पहले थोड़ा सब्र रखिए। कितना होगा? हम्म एक बात और बता दें, दिखा देते हैं, बड़ी खतरनाक लोग परेशान हैं, थोड़ा रुक जाइए, दिखा देता हूँ इन्हें। जो पूरा कंप्लीट मैथ मात्र एक महीने में सीखना चाहता है, 26 जनवरी के विशेष मौके पर आपके लिए एक विशेष तोहफा है। आप स्क्रीन पे देख रहे हैं ना, आप आज ही प्ले स्टोर से PVR study application download करके जाके इसे ज्वाइन कर सकते हैं। पूरे 50% का डिस्काउंट चल रहा है, ठीक है, पूरे 50% का। अगर चाहें तो जा करके ले सकते हैं। बिल्कुल जीरो लेवल से आपको यहाँ से मैथ सिखाई जाएगी, यहाँ से ऐसे जोड़ घटाना गुणा भाग से शुरू होगा। एक बार जाके अवश्य ट्राई करें। कुछ भी डाउट है नीचे नंबर चल रहे हैं ना स्क्रीन पर ऐसे ऐसे, उन पे संपर्क करिए। हमारी जो टीम के लोग हैं वो आपकी भरपूर मदद करेंगे, ठीक है। चलिए इनको हटा दीजिए, इनका काम हो गया ख़त्म। आइए अब अपने टॉपिक पे चलते हैं। उम्मीद है कि आप लोग समझ गए। तो भैया इसका क्या होगा, इसको आप 100 धन 100 धन 100 तोड़ सकते हो, 5 बार तोड़ोगे और हर एक 100 में से 15 निकालोगे तो पंद्रह पचे पचहत्तर, इसका आंसर होगा 75। कितना होगा? 75। अनामिका कुमारी जी बिल्कुल फ्री, यूट्यूब पे जो भी पढ़ रहा बिल्कुल फ्री है, इसका कोई पैसा नहीं लगता, आप बिल्कुल परेशान मत होना, कोई पेमेंट नहीं लगता, एकदम फ्री है ये, ठीक है। कुछ भी नहीं लगेगा, ऐसा मत सोचना कि मैं बिल भेज दूंगा अगले महीने। हाँ, कुछ लोग तो ऐसा डर जाते हैं कि यूट्यूब पे पढ़ रहे हैं अगले महीने ऐसा ना हो बिल आ जाए। हाँ नहीं तो तुम्हारे घर बिल उल नहीं आने वाला, टेंशन मत लो। तो ये समझ गए। अब हम चलिए नियम पे चलते हैं। ये तो मैंने आपको सिर्फ और सिर्फ इनका परिचय करवाया, लेकिन ये हर जगह नहीं काम करता है, ये बुद्धि हर जगह काम नहीं आती जो यहाँ पे लगाया, ठीक है, हर जगह नहीं लगती है। आइए मैं बताता हूँ, इधर देखिए। अगर मैंने कहा कि 320 का 5% बताओ, तो अब यहाँ पर तो वो बुद्धि लगेगी नहीं जो मैंने बताया था, क्योंकि 300 को तो आप 100 धन 100 धन 100 कर सकते हो, लेकिन 20 का क्या करोगे? इसका ये तरीका होता है, जो नंबर होता है उसको ऐसे लिख लेते हैं, गुणा का चिन्ह लगाते हैं, वो गिनती लिखते हैं जितना परसेंट निकालना होता है, और उसको 100 से भाग कर देते हैं, बस ये तरीका होता है। यही होता है कि आप कैसे भी कर सकते हो, ठीक है।
आया समझ में? इनको एक जीरो से एक जीरो कट जाएगा। अब इनको और भी आप डिवाइड कर सकते हो कितने से भाई, काट दो, पाँच एक कम पाँच, पाँच दूना दस, हाँ दो से इनको काट दो तो सोलह आएगा, यानी सिक्सटीन होगा। कितना आएगा? सोलह आएगा। कुछ लोग यहाँ परसेंटेज का चिन्ह लगा रहे हैं जो कि बिल्कुल गलत है। हम खुद इसका परसेंटेज निकाल रहे हैं तो यहाँ प्रतिशत का चिन्ह नहीं लगेगा। हम्म, यहाँ इकाई में लिखा जाएगा, बस जितनी इकाई होगी, यहाँ पे परसेंटेज का चिन्ह उन्ना नहीं लगेगा। ठीक है ना भैया? आप लोग क्लास को लाइक नहीं कर रहे हैं और बहुत से साथी चैनल को सब्सक्राइब भी नहीं कर रहे हैं, क्यों? हम्म? अगर आप हमें PVR study Facebook page पे देख रहे हैं तो वहाँ पे फॉलो ज़रूर कर लें। अगर यूट्यूब पे देख रहे हैं तो तुरंत सब्सक्राइब कर लें और हाँ, बेल आइकन प्रेस करें जिससे कि आप फ्री पढ़ सकें। सप्ताह में तीन दिन ये फ्री क्लास होती है यूट्यूब पे, सोमवार, मंगलवार और बुधवार को पूरी ईमानदारी से मैं पढ़ाता हूँ लगभग एक घंटे। ठीक है, सप्ताह में तीन दिन याद रखिए, बाकी तीन दिन रिवीजन होता है, बाकी तीन दिन रिवीजन होता है। वेडनेसडे, थर्सडे और फ्राइडे रिवीजन होता है। नहीं नहीं, वेडनेसडे नहीं, सॉरी, थर्सडे, फ्राइडे, सैटरडे। पचास परसेंट बताइए, बताइए कितना आएगा, जल्दी करिए। नेहा रावत, मैं मीत माही, ठीक है बताइए। आइए मैं बताता हूँ। पचास परसेंट ना, तो सबसे पहले आप वो नंबर लिखिए, गुणा का चिन्ह लगाइए, वो संख्या लिखिए, नीचे सौ से भाग करिए। यही तो तरीका बताया हूँ। इनका एक जीरो कट गया, इनका कट गया, एक इनका कट गया, एक इनका कट गया, यानी थर्टी एट को फाइव का मल्टीपल, तो पाँच अट्ठे चालीस, हासिल चार, पाँच तीन पंद्रह, चार उन्नीस हो गया एक सौ नब्बे आंसर। आनंद पाल, बहुत अच्छे गुरुजी, धन्य हुए हम जो आपके दर्शन पाए। चलिए सरदार मीना, ठीक है, तो आप सभी समझ गए। ये था btc मैथमेटिक्स ना, डीएलएड का जो गणित है वो इसमें इतना ही है, इससे ज़्यादा तो कुछ भी नहीं है। ठीक है, आगे बढ़ें, आगे क्या करना है, ठीक है चलिए ये सब आप लोग कर लेंगे। तो इसमें डीटीएल में घुसेंगे कल हम, डीटीएल में कल पढ़ाएंगे, आज तो डीटीएल में ज़्यादा पढ़ना है नहीं। हाँ लेकिन कुछ सवाल आप देख लीजिए जो कल पूछे जाएंगे आपसे। बताइए, संख्या 25 ये 100 का कितना प्रतिशत है, कोई बता पाएगा? कल मैं इन सबको डिटेल में करवाऊंगा। 100 का 25 कितना परसेंट है, है ना अजीब टाइप का, हाँ बताइए। 4% है। बहुत अच्छे भाई आनंद जी, वेरी गुड। लग रहा है कि अब की बार 100 पार।
चलिए ठीक है, बहुत अच्छे, आप लोग ट्राई करते रहिए। कुछ लोग बता रहे हैं पच्चीस परसेंट है, कुछ लोग बता रहे हैं चार परसेंट। पच्चीस जो है वो कितना परसेंट है, कैसे निकालेंगे आप जानते हैं? कैसे निकालेंगे कोई जानता है कि नहीं? आइए मैं इसको बता ही देता हूँ, अब लगे हाथ जब आप लोग आ ही गए हो तो बता ही देता हूँ। देखिए मैंने पूछा कि संख्या पच्चीस जो है वो सौ का कितना परसेंट है, यही तो पूछा ना। ए भैया चाचा, परसेंटेज का चिन्ह ना लगाओगे तो गलत है। हाँ, जैसे बारात आए गए और दुल्हन गायब हो गए तो क्या होए, कुछ ना होए ना, वही हाल है। आंसर तो लिख दिए लेकिन अगर केवल फोर लिखे हो तो गड़बड़ है। ये फोर परसेंट लगाओगे तभी सही है, नहीं तो गलत है। ठीक है, संख्या कह रहा है कि पच्चीस सौ का कितना परसेंट है। हम मानते हैं कि भाई मैथ में माना बहुत जाता है, माना ए परसेंट है, कितना है, ए परसेंट है। तो अभी अभी परसेंटेज में बदलना आपको बताया था, बताया था ना? हाँ बताया था। कैसे बदलते हैं? जो गिनती होती है उसको सौ से गुणा कर देते हैं, हम्म ऐसे ही तो करते हैं, आप लोग कर लेना, ठीक है। तो फिलहाल मुझे लग रहा है कि बताया जाए कि ना बताया जाए, आज टाइम बहुत ज़्यादा हो रहा है। हम्म हो रहा है ना? कल डिटेल में बताएंगे जिससे आप लोग जुड़ेंगे, ठीक है। सारे क्वेश्चन कल करवाए जाएंगे। और आज टाइम ओवर हो गया, पैंतालीस मिनट की क्लास होती है, चार मिनट और लेट हो गया। अभी एप्लीकेशन की क्लास चलनी है, लोग बहुत गरियाएंगे हमें, कहेंगे भाई आज लेट का हो गया इतना। तो आज का टाइम ओवर होता है साथियों, कल ये सब कुछ क्लियर हो जाएगा। हम्म हाँ, चलते चलते आपको एक बात फिर से बता दें, याद दिला दें कि जो मात्र एक महीना में पूरा बेसिक सीखना चाहता है, ईमानदारी से पढ़ना चाहता है हमारे साथ में, वो PVR study का प्रीमियम कोर्स ज्वाइन कर सकता है, जिसको मैं एक बार फिर से दिखा दे रहा हूँ। छब्बीस जनवरी पर अभी आपके लिए पूरे पचास परसेंट का एक्स्ट्रा डिस्काउंट चल रहा है। अगर आप चाहें तो आज ही जाके इनरोल कर सकते हैं। PVR study application play store से डाउनलोड करके आप जाके फटाफट आज ही इनरोल करें, ठीक है। कुछ भी डाउट है निसंकोच नीचे जो नंबर चल रहे हैं उन पर कांटेक्ट कर लीजिए, आपके सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे, मतलब क्लास से संबंधित जो भी है, ठीक है। इसमें आपको रिकॉर्डेड पूरा कंप्लीट कोर्स मिल जाएगा, आप किसी भी टाइम देख सकते हैं, रात में, दिन में, सुबह शाम, चाहे जब देखें, चाहे जितना पढ़ें, कोई भी वीडियो चाहे जितनी बार देखें, अगर आप हमारा ये कोर्स लेते हैं जो आपके लिए स्पेशली है, ठीक है। इसके अलावा आप लाइव वाला भी कर सकते हैं, अगर चाहें तो लाइव बैच भी ज्वाइन कर सकते हैं। लाइव बैच का शुल्क थोड़ा इससे अलग होगा, उसमें आपको डेली एक एक क्लास मिलेगी, उसकी वैलिडिटी एक सौ अस्सी दिन होगी, ये आपके लिए तीन महीने के लिए वैलिड होगा। इसको आप चाहें तो चार चार घंटे पढ़ के सिर्फ एक महीना में पूरा सीख सकते हैं, ठीक है, ओनली वन मंथ में। तो अगर चाहें तो कर लीजिए, नहीं चाहें तो यूट्यूब पे तो हम फ्री पढ़ा ही रहे हैं, ठीक है। यूट्यूब पे कुछ भी नहीं लगने वाला, एकदम फ्री। प्रीति यादव, आरती मौर्य, किसी को कुछ कहना है क्लास से संबंधित? कहना है तो जल्दी बोलिए, हम आपको दो मिनट का टाइम देते हैं।
इसमें से कितने लोग इसको ज्वाइन करना चाहते हैं? कोई है इंटरेस्टेड? एनीवन कोई है? अगर है तो बोलिए हाँ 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 हाँ, हम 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 लेंगे। नहीं है कोई, चलिए ठीक है, हैं बहुत से लोग हैं, देख रहा हूँ। डिम्पी मलिक, ठीक है, good night David ji, good night.